नमस्ते सभी को इस मॉर्निंग सेशन में, सुबह के सत्र में, जिसमें हम लोग अभ्यास कर रहे हैं कॉन्शियसनेस से कॉन्शियसनेस को देखने का, चैतन्य इकाई के थ्रू चैतन्य इकाई को देखने का। इस अभ्यास को हम लोग कर रहे हैं और इसको हम लोग ने सेवन स्टेप्स में किया है और हमारे सेवन स्टेप्स पूरे हो गए हैं। आज मैं सारे स्टेप्स को एक बार रख देता हूँ, फिर इससे रिलेटेड जो भी हम लोग के ऑब्जर्वेशन होंगे उस पर हम लोग बात करेंगे, शेयरिंग करेंगे और फिर हम लोग अब एक्सरसाइज टू स्टार्ट करेंगे कल से। तो एक बार मैं पूरा ब्रीफली रख देता हूँ बात को, फिर हम लोग आपस में ऑब्जर्वेशन को शेयर कर सकते हैं। तो लक्ष्य के रूप में देखेंगे तो लक्ष्य हमारा तृप्तिपूर्वक जीना है ना, और केवल तृप्तिपूर्वक जीना नहीं है, उसमें हमको निरंतरता भी चाहिए, कंटिन्यूटी भी चाहिए। तो निरंतर तृप्तिपूर्वक जीना ये हमको अपने लक्ष्य के रूप में दिखता है। उसको पूरा करने के अर्थ में हम ये अभ्यास कर रहे हैं। सही समझना, जब सही समझने की बात कर रहे हैं तो जो भी वास्तविकताएं हैं तो स्वयं से लेकर संपूर्ण अस्तित्व तक को समझना, इसकी बात कर रहे हैं, इसका अभ्यास कर रहे हैं। सही भाव विचार करना सह अस्तित्व व्यवस्था संबंध के अर्थ में इसका अभ्यास कर रहे हैं, और सही जीना परस्परता में, सह अस्तित्व के अर्थ में व्यवहार कार्य व्यवस्था में भागीदारी के रूप में। तो ये हम लोग तीन बातों के अर्थ में अभ्यास कर रहे हैं और इनमें से सही समझने के अर्थ में हम विस्तार से काम कर रहे हैं इस पूरे एक्सरसाइज में, जिसको हम अभ्यास एक और अभ्यास दो, एक्सरसाइज एक और एक्सरसाइज दो के रूप में देख रहे हैं। तो एक्सरसाइज वन और टू को देखेंगे तो समझने के क्रम में हम लोग इस बात को फैला रहे हैं। समझने को देखेंगे तो पूरे अस्तित्व में इकाइयां हैं, शून्य है, शून्य के साथ इकाइयां संपर्क हैं। इकाइयों को देखेंगे तो जड़ और चैतन्य दो तरह की इकाइयां हमको दिखती हैं। उदाहरण के रूप में देखेंगे तो चैतन्य जैसे कि मैं हूँ, जड़ एक एग्जाम्पल शरीर है, और इन दोनों के बीच में जो संबंध है, है ना, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है और उसके साथ जो संबंध है उसको हम लोग देखने का काम कर रहे हैं। और हम लोग इस बात पर बात कर रहे थे कि अभी तक देखेंगे तो हम लोग जीवन की शक्तियों को बाहर की ओर लगा रहे थे, लेकिन अब इस अभ्यास से हम लोग देख रहे हैं तो हम अंदर की तरफ जा रहे हैं, है ना। हमारे चैतन्य में जो क्रियाएं चल रही हैं उस पर हम ध्यान दे रहे हैं और एक बार अंदर ठीक से ध्यान दे दें, हमारे निर्णय किस आधार पर हो रहे हैं, है ना, और किस वास्तविकता को समझकर हमारे निर्णय ठीक हो सकते हैं, भाव विचार ठीक हो सकते हैं। एक बार अंदर ये प्रक्रिया ठीक हो जाए, इसके साथ जब हम बाहर जाएँगे तो हमारा इंटरेक्शन और भी फाइन हो जाएगा। हम चीज़ों को, है ना, संपूर्णता के साथ देख पाएँगे। लेकिन ये अंदर जाने का काम नहीं हुआ है, केवल बाहर देख रहे हैं। तो बाहर जब डिसीजन लेने जाते हैं, या तो हम खुद दुखी हो जाते हैं, या बाहर घटनाएँ हो रही हैं उससे हमें क्षोभ हो जाता है। तो इसलिए हम लोग अंदर की तरफ अभी ध्यान दे रहे हैं एक्सरसाइज वन में। फिर इसके साथ हम लोग बाहर की तरफ भी देखेंगे इतने बैकग्राउंड के साथ, तो ज़्यादा फ्रूटफुल इंटरेक्शन हो पाएगा शरीर के साथ भी और बाकी इकाइयों के साथ भी। तो इस क्रम में हम लोग ये सेवन स्टेप्स एक्सरसाइज कर रहे हैं और ये बात हम लोग ने बहुत बार ध्यान दिलाया है और हमको भी ध्यान है कि ये जो सेवन स्टेप्स हैं यही स्टेप्स नहीं है, है ना। ये एक वे है लोगों के साथ एक्सपीरियंस करके ये सेवन स्टेप्स लिखी गई हैं, इससे हमको फैसिलिटेशन मिलता है। तो ये भी एक वे है अपने अंदर जाने का, है ना, अंतर्नियोजन में जाने का, अपनी क्रियाओं पर ध्यान देने का। और भी वे हो सकते हैं, लेकिन ये एक वे है जिसमें हम लोग ये सेवन स्टेप्स में अपनी तरफ ध्यान देने की कोशिश कर रहे हैं। जब ये ध्यान दे रहे हैं तो हम लोग इस बात को देख भी रहे हैं और है ना, हम सब लोग काफ़ी पहले से जुड़े हैं तो इस बात को ध्यान भी गया है कि जब हम लोग अपने में देख रहे हैं तो उसमें हमें आँखों की ज़रूरत नहीं है, किसी इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत नहीं है, शरीर की ज़रूरत नहीं है, सीधे सीधे स्वयं में देखने का काम हम कर सकते हैं। क्योंकि मेरे में वो क्षमता है कि मैं सीधे सीधे अपने को देख सकता हूँ, इसलिए शरीर की स्थिति बहुत मैटर नहीं करती है। हम जिस भी अवस्था में उस अवस्था में ही देखने का काम कंटिन्यू कर सकते हैं। बैठे हैं तो भी देख सकते हैं, चल रहे हैं तो भी देख सकते हैं, खाना खा रहे हैं तो भी देख सकते हैं, क्योंकि देखने का काम तो मुझे अपने ऊपर करना है, चैतन्य में करना है। तो इस अर्थ में देखेंगे तो इस प्रक्रिया में हम शरीर का यूज नहीं कर रहे हैं, तो हम कंफर्टेबली जिस पोजीशन पे बैठ के देख सकते हैं उस कंफर्टेबल पोजीशन से हम देखें, अन्यथा हम हर पल हर क्षण अपने पर ध्यान दे सकते हैं, क्योंकि देखने का काम मुझे अपने में करना है। इसके द्वारा, इसके साथ हम लोग अब स्वयं को स्वयं के देखने का अभ्यास कर रहे हैं, चैतन्य इकाई के थ्रू चैतन्य इकाई को देखने का अभ्यास कर रहे हैं। तो उसमें हम लोग ये बात कर रहे हैं कि मैं स्वयं को देख रहा हूँ, है ना, सजग होकर। तो उसका तरीका क्या होगा? तो उसका एक तरीका यह है कि अपनी कल्पनाशीलता पर हम ध्यान देंगे और उसमें जो भी ध्यान हमारा जा रहा है, जो भी अभी हम देख पा रहे हैं, चाहे स्थूल विचार चाहे सूक्ष्म विचार, जो भी दिख रहा है वहाँ से हम लोग स्टार्ट करें और उसको देखना शुरू करें। और इस बात पर हम लोग ध्यान दे रहे हैं बार बार कि जब देख रहे हैं तो उसमें प्रतिक्रिया नहीं कर रहे हैं, उसको रोकने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, बदलने का प्रयास नहीं कर रहे हैं, उससे भागने का प्रयास नहीं कर रहे हैं। जैसा चल रहा है वैसा ही देखने का निर्णय बना के रखे हुए हैं। तो निर्णय बना के रखे हुए हैं, अगर ये बात क्लियर हो जाए कि मुझे निर्णय बना के रखना है कि अपने ऊपर ध्यान देना है, तो धीरे धीरे ध्यान मेरा अपनी तरफ शिफ्ट होने लगेगा। उसमें जंप होता है, बाहर जाते हैं। लेकिन अगर हम इस निर्णय को सहज रूप से बना के रखे रहें कि ध्यान मुझे अपने ऊपर देना है, तो ग्रेजुअली ध्यान देने की फ्रीक्वेंसी, अपने ऊपर ध्यान जाने की फ्रीक्वेंसी बढ़ने लगती है। जितना ये फ्रीक्वेंसी बढ़ने लगेगी, फिर उतना मेरा कल्पनाशीलता में क्या चल रहा है उस पर ध्यान जाने लगेगा। तो अब मैं ध्यान दे रहा हूँ, उसको देखने की कोशिश कर रहा हूँ, और जब ध्यान दे रहा हूँ तो ध्यान देने से हमारी सूक्ष्मता और बढ़ती जा रही है। पहले कुछ विचार, इच्छा, आशा दिखते थे, अब और भी ज़्यादा दिखने लगे। और अब हम उसको जब देख रहे हैं तो हम ये देख रहे हैं कि मेरे आशा, विचार और भाव में क्या चल रहा है, है ना। तो ये क्या चल रहा है इस पर हम हर पल हर क्षण अवेयरनेस से देख रहे हैं। तो एक तरह से देखेंगे तो ये स्टेप बहुत सिंपल है, सरल है, क्योंकि कल्पनाशीलता हमें निरंतर चल रही है, देखने की क्षमता हमें पहले से ही बनी हुई है। मुझे देखने का निर्णय लेना है। महत्वपूर्ण इसलिए है कि इस क्षण मेरे सुख दुख जो भी मेरे में बना हुआ है वो मेरे निर्णय पर डिपेंड कर रहा है, मेरी कल्पनाशीलता में ही हो रहा है, इसलिए देखना भी महत्वपूर्ण है। और सरल इसलिए है क्योंकि जो देखना है वो पहले चल ही रहा है और देखने की क्षमता भी अपने में बनी हुई है। इस अर्थ में देखेंगे तो सरल भी है लेकिन महत्वपूर्ण भी है, और ये प्रक्रिया से निकलने का क्षमता भी हमें पूरी तरीके से बना हुआ है। तो हम जिस चीज़ को महत्वपूर्ण मानते हैं हम उस पर ही ध्यान देते हैं। तो जब हमारा ये ध्यान चला जाता है कि हमारा सुख दुख, कंफर्टेबिलिटी, अनकंफर्टेबिलिटी, स्नेह, द्वेष, विश्वास, अविश्वास, ये सब मेरी कल्पनाशीलता में ही बना हुआ है। तो इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि कल्पनाशीलता को देखना एक इंपॉर्टेंट बात है, एक महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि मैं तृप्तिपूर्वक जीना चाहता हूँ और बार-बार मेरी कल्पनाशीलता में ऐसा हो जा रहा है जो उसकी निरंतरता नहीं हो पाती है। तो इसलिए अब कल्पनाशीलता को देखना एक महत्वपूर्ण काम है।
एक बार महत्वपूर्ण दिख जाता है तो हमारा ध्यान स्वतः ही अपने ऊपर आता है और फिर हम देखने की प्रक्रिया में लगते हैं, है ना। तो हम अगर इस बात का निर्णय बनाए रखें कि अब मुझे अपनी कल्पनाशीलता को देखना है, और जब भी हमारा ध्यान कल्पनाशीलता की ओर जाए हम बस उसे देखते रहें, है ना। तो जब हम देख पाते हैं कि हम महत्वपूर्ण है तो हमारी कल्पनाशीलता महत्वपूर्ण है, भाव विचार महत्वपूर्ण है, उससे हमारा सुख दुख हो रहा है, तो हमारा ध्यान अपनी कल्पनाशीलता की ओर जाएगा ही, हम्म, अपने भाव की तरफ जाएगा ही। इतने के साथ हम लोग स्टेप टू कर रहे हैं। स्टेप टू में हम लोग इस क्षण जो चल रहा है, है ना, जो भाव विचार चल रहा है उसका मैं मूल्यांकन कर रहा हूँ। और मैं ये देख रहा हूँ कि ये जो भाव मेरे में चल रहा है ये सहज स्वीकार है कि नहीं है, मेरे स्वभाव के अनुरूप है कि नहीं है, मानवीय स्वभाव के अनुरूप है कि नहीं है, और इसकी मैं निरंतरता को बनाए रखना चाहता हूँ कि नहीं। ये बात मैं अपने से पूछ रहा हूँ देखते हुए, है ना, देखते हुए पूछ रहा हूँ, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। कुछ होने के बाद पूछ रहा हूँ तो लॉजिकली ठीक लगेगा, लेकिन देखते हुए जब मैं पूछ रहा हूँ तो भाव का मूल्यांकन होना स्टार्ट होगा। मूल्यांकन होना स्टार्ट हो जाएगा, ये एक महत्वपूर्ण बात है। फिर बहुत सारी चीजें कल्पनाशीलता में जो उथल पुथल है वो धीरे धीरे रिजॉल्व होने लगेगा। तो देखते हुए मैं अपने से ये बात पूछ रहा हूँ कि ये भाव मुझे सहज स्वीकार है कि नहीं है, मेरे स्वभाव के अनुरूप है कि नहीं है। तो ये मैं अपने में पूछ रहा हूँ, हर पल हर क्षण पूछ रहा हूँ। और अपने ही ध्यान देने के लिए जो भी मेरे में घटित हो रहा है उसको मैं कहीं नोट भी करता जा रहा हूँ। इसके साथ हम लोग स्टेप थ्री कर रहे हैं। स्टेप थ्री में मैं अपने से पूछ रहा हूँ, अब ये जो भाव है, है ना, इससे मैं आराम में हूँ या परेशान में हूँ, संगीत में हूँ या अंतर्विरोध में हूँ, सुखी हूँ या दुखी हूँ, ये मैं अपने से पूछ रहा हूँ। तो टू और थ्री को मिलाकर देखेंगे तो हम भाव का मूल्यांकन कर रहे हैं। तो इस बात का हम लोग थोड़ा सा ध्यान दें कि हम मूल्यांकन कर रहे हैं, विचार नहीं कर रहे हैं। मूल्यांकन का मतलब ये हुआ कि अब मैं देख रहा हूँ और अपने भाव को देखने की सूक्ष्मता के साथ देख रहा हूँ, मुझे अपना भाव दिख रहा है और देखते हुए मैं ये मूल्यांकित कर रहा हूँ। इतना अगर मैं करता हूँ तो स्टेप फोर एक महत्वपूर्ण स्टेप बन जाती है।
तो मैं ये देखता हूँ कि मैं सहज भाव से सुखी होता हूँ, असहज भाव से दुखी होता हूँ, और मेरे भाव के आधार पर ही मेरा सुख दुख तय होता है। अब प्रश्न ये बनता है कि ये जो मेरे में चल रहा है, इसका निर्णय कौन ले रहा है, इस भाव का निर्णय कौन ले रहा है। मैं सुखी होना चाहता हूँ, अन्यथा कुछ चल रहा है, इसका निर्णय कौन ले रहा है। मैं सुखी होना चाहता हूँ और भाव कंफर्टेबल चल रहा है, इसका निर्णय कौन ले रहा है। ये दोनों ही स्थिति में निर्णय कौन ले रहा है, इस बात की क्लैरिटी होना जरूरी है, है ना। जनरली हमारा ध्यान तभी जाता है निर्णय कौन लेने वाले प्रश्न पर जब मैं परेशान होता हूँ। लेकिन जब मैं आराम में भी हूँ, जब मैं कंफर्टेबल भी फील कर रहा हूँ, तब भी मैं अपने से पूछ रहा हूँ ये जो कंफर्टेबिलिटी भी फील हो रही है, इसका निर्णय कौन ले रहा है। ये दोनों ही परिस्थिति में स्थिति में पूछेंगे तो हम हमारा ये देखने का सूक्ष्मता बढ़ेगा कि निर्णय बाहर की परिस्थिति से हो रहा है, दूसरे व्यक्ति से हो रहा है, या मैं स्वयं ले रहा हूँ। तो एक बार ये क्लियर हो जाए तो यहाँ से तय होता है कि अब हम काम किस पर करेंगे। तो बाहर की परिस्थिति से अगर मेरे में कंफर्टेबिलिटी बनी हुई है ना, जो भाव अभी चल रहा है वो बाहर की परिस्थिति के कारण हुआ है, किसी ने मेरी बात मान ली है ना, मेरे घर में चार पांच सामान आ गया है, इसलिए अब मैं बहुत कंफर्टेबल हूँ, तो मैं उस परिस्थिति को फिर बनाए रखने का काम करूँगा। मुझे लगेगा और लोग मेरी बात मान लें और दो चार चीज़ें सामान ले आऊँ मैं, है ना, एटसेट्रा एटसेट्रा। मेरे में जो कंफर्टेबिलिटी है वो किसी दूसरे व्यक्ति के व्यवहार से हो गई है, वो अच्छा व्यक्ति है इसलिए मेरे में कंफर्टेबिलिटी आ गई, उसके लिए अच्छा भाव आ गया है, तो मैं उस व्यक्ति को अपने अराउंड बनाए रखूँगा या उस जैसे व्यक्तियों को मैं ढूँढने लगूँगा। अगर मैं परेशान हूँ और बाहर की परिस्थिति के में कुछ हुआ इसलिए मैं परेशान हुआ हूँ और मुझे लग रहा है कि बाहर की परिस्थिति कारण है इसका, मैं उस परिस्थिति को ठीक करने में लग जाऊंगा। इसी तरह दूसरे व्यक्ति के कारण मुझे परेशानी हुई है तो मैं उस व्यक्ति को ठीक करने में लग जाऊंगा। अगर ये पता चल जाए कि मेरे में जो चल रहा है, मेरे में जो भाव चल रहा है, जो मैं असहज फील कर रहा हूँ, सहज फील कर रहा हूँ, ये मेरे निर्णय से हो रहा है। बाहर का परिस्थिति, व्यक्ति कुछ ट्रिगर कर सकता है, उसने कुछ किया और हमारा कोई संस्कार एक्टिव हो गया, इतना तो हुआ। लेकिन अब ये जो निर्णय ले रहा हूँ उसको चलाए रखना है, उसको बनाए रखना है, ये मेरा ही निर्णय है। ये अगर दिख जाए तो अब मुझे दिखेगा कि पहले तो स्वयं पर ही काम करना है। ये स्वयं में बार बार जो निर्णय मैं ले लेता हूँ इसको ठीक करते हैं, फिर वापस जाकर बाहर की परिस्थिति और व्यक्ति इनके साथ मैं ठीक से इंटरेक्शन करूंगा।
लेकिन अगर ये तय नहीं हुआ है कि मेरे भाव विचार का निर्णय कौन ले रहा है, और मैं बार बार ध्यान दिलाता हूँ इस बात पर कि जब हम ये कह रहे हैं कि निर्णय कौन ले रहा है, तो मैं देखते हुए ये बात अपने से पूछ रहा हूँ, है ना, इसका विचार नहीं कर रहा हूँ घटना के बाद। अगर कर रहे हैं तो एक हेल्प मिल सकती है, लेकिन जब मैं देख रहा हूँ तब मैं ये तय कर रहा हूँ। जब मैं परेशान हूँ, आराम हूँ, मैं हूँ, और मैं उसके पीछे के भाव को देख पा रहा हूँ, और तब मैं अपने से पूछ रहा हूँ कि ये जो भाव मेरे में चल रहा है सही या अन्यथा, ये बाहर की परिस्थिति, व्यक्ति या मैं निर्णय ले रहा हूँ। उस समय अगर मैं देख पाऊंगा कि निर्णय मैं ले लेता हूँ, तब मुझे ये बात का कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ, अब निर्णय मैं ले रहा हूँ तो मुझे अपने ऊपर ही काम करना है, क्योंकि अब मैं अपने सुख दुख का जिम्मेदार खुद ही हो गया हूँ। तो इस तरह से देखेंगे तो ये स्टेप एक बहुत महत्वपूर्ण स्टेप है। यहाँ से एक क्लैरिटी बन जाती है कि अब मुझे काम अपने ऊपर करना है, और फिर ये करते हुए लौट कर बाहर जो परिस्थितियां हैं, व्यक्तियां हैं, उनके लिए जो कर सकते हैं वो करेंगे, है ना। तो लौट के करेंगे, अपने ऊपर करना है, अपने जिम्मेदारी पहले स्वीकार लें कि मेरे में जो चल रहा है मेरा ही तय किया हुआ है, इसको ठीक कर लें, सही के अर्थ में हो जाए, फिर मैं बाहर आकर परिस्थिति और व्यक्ति दोनों के साथ ठीक ठीक इंटरेक्शन कर पाऊंगा, उनके साथ क्या प्रोग्राम बनना है उसका ठीक ठीक निर्णय ले पाऊंगा। तो स्टेप फोर से ये निकल के आता है कि मैं अपने सुख दुख के लिए मैं ही जिम्मेदार हूँ, मैं ही जिम्मेदार हूँ, ये एक इम्पॉर्टेंट बात है, है ना। तो अगर ये सेंस चला गया कि मैं भी जिम्मेदार हूँ, दूसरा भी जिम्मेदार है, तो उसमें फिर दूसरे वाले पर ध्यान शिफ्ट हो जाता है। लेकिन मेरे भाव में जो चल रहा है उसका मैं ही जिम्मेदार हूँ, तो मैं अपने भाव को तो ठीक कर ही सकता हूँ, बाहर का व्यक्ति और परिस्थिति कुछ भी हो, क्योंकि मेरे में क्या भाव चलेगा ये बाहर की परिस्थिति तय नहीं कर सकती है, बाहर जो व्यक्ति हैं वो तय नहीं कर सकते। मेरे में क्या चला गया तो मैं ही तय कर रहा हूँ, तो मैं ही तय कर रहा हूँ, ये बात पे ध्यान चला जाए, तब हम स्टेप फाइव पर जाते हैं। और स्टेप फाइव में हम ये देख पाएंगे कि अब ये जो निर्णय हो रहा है मैं किस आधार पर ले रहा हूँ। तो कुछ अन्यथा चल रहा है, लेकिन चाहता मैं तृप्तिपूर्वक जीना हूँ, इसकी निरंतरता चाहता हूँ, लेकिन निर्णय मैं अन्यथा ले रहा हूँ, तो आधार क्या है? चाह तो मैं तृप्तिपूर्वक जीना रहा था, निर्णय मैं कुछ और ले रहा हूँ, आधार क्या है? इसी तरह मैं कंफर्टेबल हूँ, है ना, कुछ भाव ठीक चल रहा है, लेकिन जब मैं अपने से पूछ रहा हूँ क्या इस भाव की मैं निरंतरता चाहता हूँ, तो आंसर ये भी आ सकता है कि हाँ अभी तो ठीक लग रहा है लेकिन निरंतरता तो नहीं चाहता हूँ। तो भी अपने में ये प्रश्न बनेगा फिर ये निर्णय मैंने किस आधार पर लिया है।
ये निर्णय किस आधार पर लिया है ये तय करना जरूरी है। अदरवाइज कुछ देर अच्छा लगता है, फिर उसके बाद हम परेशान होने लगते हैं, बोर होने लगते हैं। किसी व्यक्ति से कुछ देर परेशान होते हैं, है ना, फिर उसी को ठीक करने में लग जाते हैं। तो ये निर्णय किस आधार पर ले रहा हूँ? अगर मैं तृप्तिपूर्वक जीना चाहता हूँ, निरंतर तृप्तिपूर्वक जीना चाहता हूँ, तो मेरे में ये निर्णय किस आधार पर हो रहा है, ये बात तय करनी इंपॉर्टेंट है। तो अब दो ऑप्शन बचते हैं, या तो सही समझ के साथ हो रहा है या मान्यता के साथ हो रहा है। मान्यता मतलब जितना मुझे वास्तविकता नहीं क्लियर हुआ उतने में मैंने कुछ मान लिया है, कि जो मान लिया है यहाँ से निर्णय हो जा रहा है मुझसे, मैं कर लेता हूँ निर्णय। तो जब मैं सही समझ के आधार पर भाव विचार का निर्णय लेता हूँ, तब मैं वैसे भाव विचार का निर्णय लेता हूँ जो मुझे सहज स्वीकार होते हैं, इससे मैं आराम में रहता हूँ, संगीत में रहता हूँ, सुखी रहता हूँ। जब मैं किसी मान्यता के आधार पर अपने भाव विचार का निर्णय करता हूँ, तब ये निश्चित नहीं रहता है कि मैं किस पक्ष में निर्णय लूँगा। कभी सही पक्ष में हो जाता है, कभी सही पक्ष में नहीं होता है। उससे अनिश्चितता बनी रहती है, निश्चितता नहीं बनती है। और ये अनिश्चितता जो बनी रहती है, इससे मेरे में परेशानी बनी रहती है। तो अब स्टेप फाइव से ये तय हो जाता है कि निर्णय मैं ले रहा हूँ यहाँ तक तो ठीक है, स्टेप फोर में, लेकिन निर्णय सही समझ के आधार पर होना ये मेरे लिए महत्वपूर्ण हो गया है। तो अब सही समझना भी मेरी एक आवश्यकता बन गया है। अब ये मेरी आवश्यकता बन गया है कि अपने भाव विचार का निर्णय मैं समझ के आधार पर लूँ, चाहे परिस्थिति कैसी हो, है ना, लेकिन निर्णय मैं अपनी समझ के आधार पर लूँ, समझ के आधार पर भाव विचार का निर्णय लूँ, ये मेरे लिए महत्वपूर्ण हो गया है। इसके साथ जब हम देख रहे हैं तो हम ये देख रहे हैं कि अब ये समझना हमारे लिए आवश्यक हो गया स्टेप सिक्स में हम लोग इस बात को कर रहे हैं कि हमारे लिए कौन सा भाव सहज है। तो हम अपने से पूछ रहे हैं कि संबंध का भाव सहज है, विरोध का भाव सहज है, व्यवस्था का भाव सहज है, अव्यवस्था का भाव सहज है, सहअस्तित्व का भाव सहज है, संघर्ष का भाव सहज है। तो जब हम ये पूछते हैं तो हम ये देख पाते हैं कि सहज तो संबंध का भाव है, व्यवस्था का भाव है, सहअस्तित्व का भाव है, और इन्हीं भावों की हम निरंतरता चाहते हैं। ये एक बार पूछ लेते हैं तो अब हमको ये क्लियर हो जाता है कि इसलिए अब मुझे तीनों को समझने की आवश्यकता है, सहअस्तित्व को, व्यवस्था को और संबंध को। जिसका मतलब ये है कि मुझे संबंध और संबंध में अपनी भागीदारी के चिंतन की आवश्यकता है, संगीत व्यवस्था के बोध की आवश्यकता है, सहअस्तित्व के अनुभव की आवश्यकता है। अब ये मेरी आवश्यकता बन गया है, क्योंकि इन्हीं के आधार पर जब भाव विचार बनेगा तो वो कंफर्टेबल करेगा हमको, उससे मैं चैतन्य का एक कंफर्टेबल रहेगी। और इसका आधार अगर संग, संबंध संगीत सहअस्तित्व है तो उसकी उससे बनने वाले भाव विचार की निरंतरता भी बनी रहेगी।
तो इसलिए इन भावों को सुनिश्चित करने के लिए मुझे इनको समझने की आवश्यकता है, संबंध को, संगीत को, सहअस्तित्व को। तो इसलिए हम लोग अब इस बात को कर रहे हैं कि सहअस्तित्व का क्लैरिटी हो जाए, अनुभव हो जाए। उस सहअस्तित्व में हर एक इकाई सहअस्तित्व में है, हर एक इकाई व्यवस्था में है, उस व्यवस्था का हमको बोध हो जाए। और हर इकाई व्यवस्था में होते हुए व्यवस्था में भागीदारी कर रही है। अब हर इकाई के साथ मेरी भागीदारी क्या है, इस बात की क्लैरिटी होने लगे, इसी को चिंतन बोल रहे हैं। तो हर इकाई के साथ मेरी भागीदारी क्या है, अब ये बात की जो क्लैरिटी है ये मेरे चित्रण में हो रही है, चित्रण में फैला रहा हूँ मैं इसको। अब इस चित्रण के साथ मैं जब विचार कर रहा हूँ तो वो विचार भी कंफर्टेबल है और उसके साथ जो मैं सिलेक्शन कर रहा हूँ उससे बाहर भागीदारी भी हो रही है नेचुरली, है ना। और यही मैं चाहता हूँ कि तृप्तिपूर्वक जीऊँ और बाहर भागीदारी होती रहे मेरी। और बाहर भागीदारी होना तो एक नेचुरल है अगर मैं अंदर तृप्त हूँ तो। तो इसलिए सहअस्तित्व को समझना, व्यवस्था को समझना, व्यवस्था में भागीदारी को समझना अब मेरे लिए आवश्यकता बन गया है। इसके साथ अब हम लोग ये देख रहे हैं कि अब मेरा जो भाव है क्या सहअस्तित्व के अर्थ में है, व्यवस्था के अर्थ में है, संबंध के अर्थ में है। अब ये हम हर पल हर क्षण हमको सुनिश्चित करना है। तो हर पल हर क्षण मैं अपने ऊपर ध्यान दे रहा हूँ और अपने से पूछ रहा हूँ कि मेरे में जो भाव अभी चल रहा है कि ये संबंध का भाव है, व्यवस्था का भाव है, सहअस्तित्व का भाव है या कुछ अन्यथा चल रहा है। तो इस क्षण अगर इन भाव को मैं सुनिश्चित कर पाता हूँ तो मैं संगीत में रहता हूँ, सुखी करता हूँ। और सुनिश्चित करने का पोटेंशियल तो है ही पहले से ही। इसी प्रकार यदि मैं हर क्षण इन सहज भाव को सुनिश्चित कर पाता हूँ तो मैं हर क्षण संगीत में रहता हूँ, सुखी रहता हूँ। तो अब मेरा निरंतर सुखी होना इस बात पर हो गया कि मैं हर पल हर क्षण अवेयरनेस के साथ इन भावों को सुनिश्चित कर पा रहा हूँ। कर पा रहा हूँ तो निरंतरता बनी रहेगी। जिस क्षण नहीं कर पाऊंगा उस क्षण निरंतरता नहीं बनेगी, ब्रेक हो जाएगी। ब्रेक हो जाएगी तो फिर हम ध्यान देंगे कि जरूर मेरा निर्णय ऐसी जगह से हो गया है, किसी मान्यता से हो गया है जो सहअस्तित्व व्यवस्था संबंध के अर्थ में नहीं हुआ है। तो फिर से हम ध्यान देंगे भाई सहअस्तित्व क्या है, व्यवस्था क्या है, संबंध क्या है, उसके अर्थ में मेरे अंदर क्या आ गया है उसके अभाव में। तो जैसे जैसे मैं सहअस्तित्व व्यवस्था संबंध पर ध्यान दूंगा तो उसकी समझ के अभाव में जो बन गया था वो धीरे धीरे ठीक होने लगेगा। जैसे जैसे वो ठीक होता जाएगा मेरे में सहज भाव की का बने रहना है का जो टाइम पीरियड है वो बढ़ने लगेगा। इस अभ्यास को करते हुए ये सहज भाव बने रहे, ये हर पल हर क्षण मेरा ध्यान बना रहे, इसके साथ मेरा सुख हमेशा के लिए बना रहेगा, निरंतर बना रहेगा। तो इसके लिए करना क्या है, करना इतना ही है कि हर पल हर क्षण मैं इस भाव को सुनिश्चित कर पा रहा हूँ कि नहीं कर पा रहा हूँ, इस बात पर ध्यान देना है।
इसके साथ हम ये देख पा रहे हैं कि मैं सही भाव के पक्ष में जब जब निर्णय लेता हूँ तो मैं आराम में रहता हूँ, है ना। और फिर से मैं इस बात को ध्यान दिला रहा हूँ कि जब हम लोग ये सब कर रहे हैं तो जब देख रहे हैं तब चीज़ें हो रहे कर रहे हैं, है ना, इसके विचार नहीं कर रहे हैं। जब मैं अपने में देख रहा हूँ कि देखो मैंने अभी निर्णय लिया अस्तित्व के अर्थ में, अब इससे जो भाव बना है इससे मैं आराम में आ गया हूँ, ये दिख जाता है तो हमारा कॉन्फिडेंस बनता है। फिर हम अगले पल अगले क्षण फिर हम कॉन्फिडेंस से पढ़ते हैं कि देखो इस पल जो हमने अभी अभी निर्णय लिया भाव का, इससे तो मैं दुखी हो गया। ये उस समय मैं करके देख रहा हूँ, ये एक महत्वपूर्ण बात है, है ना। घटना के बाद विचार कर रहा हूँ वो एक बात है, लेकिन मैं देखते हुए ये अपने में देख रहा हूँ कि देखो मैंने संबंध के साथ, व्यवस्था के साथ, अस्तित्व के साथ निर्णय लिया है, अब इससे भाव बन रहा है, इससे मैं आराम में हूँ। और जिस क्षण भी मैं ये देख पाऊंगा उस क्षण मेरे में ये विश्वास बनेगा कि मेरा निर्णय सुख के अर्थ में लेना ये बाहर की परिस्थिति या व्यक्ति पर नहीं है, ये तो मेरे ऊपर ही है, है ना। बाहर की परिस्थिति इतना ही कर सकती है मुझे एक्सप्रेस होने का स्कोप ना दे। बाहर का व्यक्ति वश से बस इतना ही कर सकता है कि मुझे एक्सप्रेस ना होने दे, लेकिन मेरे कल्पनाशीलता में क्या चल रहा है इसको तो मैं ही तय कर सकता हूँ। तो मैं देख रहा हूँ, देखते हुए अब मैं इस बात को देख पा रहा हूँ कि जब जब मैं व्यवस्था के अर्थ में निर्णय लेता हूँ, है ना, जब जब व्यवस्था के अर्थ में मेरे भाव बनते हैं, विचार बनते हैं, तो मैं कंफर्टेबल होता हूँ, ये मैं देख पा रहा हूँ। ये देख पा रहा हूँ, ये एक महत्वपूर्ण बात है। तो इस क्षण मैंने व्यवस्था के अर्थ में, संबंध के अर्थ में निर्णय नहीं लिया, उसके अर्थ में भाव नहीं हुए, देखो मैं परेशान हो रहा हूँ, ये मैं देख पा रहा हूँ। ये देख पाना एक महत्वपूर्ण बात है। तो जब भी मैं ये देख पाता हूँ कि मैं संबंध, संगीत और अस्तित्व को संपूर्णता से समझता हूँ, तो मेरे में सही समझ के आधार पर सही भाव का होना एक नेचुरल प्रक्रिया के तहत हो जाता है। वो इस क्षण भी हो सकता है, अगले क्षण भी हो सकता है, हर क्षण हो सकता है, और मेरा सुख निरंतर हो सकता है। तो यहाँ से क्लैरिटी होती है कि मुझे अपने विकास के लिए संबंध, व्यवस्था और अस्तित्व को समझना आवश्यक है, और इस संबंध, व्यवस्था और अस्तित्व के अर्थ में भाव विचार को सुनिश्चित करना आवश्यक है। ऐसा करके मैं स्वयं सुखी रह पाता हूँ। अब मेरा सुख तय हो गया है मेरे से, व्यवस्था, संबंध और अस्तित्व के अर्थ में मेरे भाव, मेरे विचार हो गए हैं। अब मैं जब बाहर इंटरेक्शन करूंगा तो दूसरों का भी ध्यान इस अस्तित्व, व्यवस्था और संबंध पे चला जाए, इसके लिए प्रोग्राम बनाऊंगा, उसके लिए प्रयास करूंगा। और ऐसा करते हुए मुझे कोई क्षोभ नहीं होगा, क्योंकि मेरे अंदर जो भाव विचार चल रहा है वो तो पहले से ही अस्तित्व, व्यवस्था और संबंध के अर्थ में चल रहा है।
तो अब मुझे दूसरे से कुछ चाहिए नहीं सुखी होने के लिए। अब मैं सुखी होकर दूसरे के साथ भागीदारी कर रहा हूँ, अब वो हो रही है, क्योंकि एक बार सहअस्तित्व व्यवस्था संबंध के अर्थ में मेरे भाव विचार हो गए तो अब बाहर मुझसे क्या होगा, भागीदारी होगी। उससे अन्यथा क्या स्कोप बनेगा, है ना? उससे अन्यथा कोई स्कोप ही नहीं बनेगा, क्योंकि अब मेरी पूरी कल्पनाशीलता में जो विचार फैल रहा है, जो इच्छाएँ फैल रही हैं, वो सब भागीदारी के अर्थ में फैल रही हैं। अब मेरी पूरी कल्पनाशीलता इक्विप्ड हो गई है सहअस्तित्व व्यवस्था और संबंध के अर्थ में। इसके साथ अब मैं जो व्यवहार कार होगा करूँ होगा मुझसे, वो भागीदारी के अर्थ में ही होगा, एफर्टलेसली होगा। और ये करते हुए मुझमें क्षोभ नहीं बनेगा, क्योंकि क्षोभ का स्कोप नहीं है। अब तो मैं सुखी होकर, कंफर्टेबल होकर ना इंटरेक्शन कर रहा हूँ। क्षोभ का स्कोप तब है जब मुझमें इतना नहीं हुआ है और मैं इस आशा से करता हूँ कि बाहर चीज़ें ठीक हो जाएं, तब एक क्षोभ का स्कोप बनता है, दुख का स्कोप बन जाता है अपने में। लेकिन अब मेरे लिए जो होना था वो तो हो गया है। मैं सहअस्तित्व की स्पष्टता कर रहा हूँ, व्यवस्था पर ध्यान दे रहा हूँ, संबंध पर ध्यान दे रहा हूँ। अब इसके साथ मेरी कल्पनाशीलता में भाव विचार सहअस्तित्व पूर्वक ही चल रहे हैं, व्यवस्था पूर्वक ही चल रहे हैं, संबंध पूर्वक ही चल रहे हैं। अब चल रहे हैं तो अब मैं बाहर जो हो रहा है वो भागीदारी के तहत हो रहा है, तो बाहर व्यक्ति ध्यान दे पा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं दे पा रहा है तो भी मेरे भाव विचार में फर्क नहीं पड़ रहा है ना, बल्कि उसका भी व्यवस्था पर ध्यान चला जाए, इसके साथ मैं उसके लिए प्रोग्राम बनाऊंगा, और एक बार उसका ध्यान चला जाएगा तो वो भी व्यवस्था में भागीदारी होने के लगेगा, उससे भी होने ही लगेगा यही, और अन्यथा वो भी क्या करेगा। तो इतनी बात हम लोग स्टेप वन टू सेवन में कर रहे हैं। तो ये पूरा एक साथ लिख दिया है हम लोग ने। इतनी बात, इतने प्रोसेस, इतनी प्रक्रिया पर हमारा ध्यान जाता है तो हम इस बात के साथ कॉन्फिडेंस में आ पाते हैं कि अब मेरा भाव विचार मेरे अपने से, अपनी समझ से, संबंध व्यवस्था और सहअस्तित्व की समझ से तय कर सकता हूँ। इतने के साथ मैं आराम में रहता हूँ, संगीत में रहता हूँ, और हर पल अगर मैं इन भाव को सुनिश्चित कर पाता हूँ तो हर पल हर क्षण मेरा सुख निरंतर बना रहता है। इसके साथ अब मैं शरीर को भी देखूंगा, अब मैं बाहर भी देखूंगा। इतने के साथ जब मैं देखूंगा तो मैं भागीदारी के साथ देखूंगा। इतनी बात हम लोग ने इस एक्सरसाइज वन में की है। अब आपका कोई ऑब्जर्वेशन होगा तो हम लोग उसको ले लेते हैं।
जी।
अ, भैया क्या है कि मेरा प्रश्न जो है ना वो स्टेप फाइव को लेके है। तो मतलब स्टेप फोर तक तो कभी कभी दिखता है, कभी नहीं दिखता है।
जी।
मतलब ये है कि जो निर्णय लेने का जो वो है वो मैं ही हूँ, मतलब मैं ही लेता हूँ निर्णय। यहाँ तक तो ठीक है, दिखता है, हमेशा नहीं दिखता है बट दिखता है।
जी।
बट उसके आगे जब बढ़ते हैं कि जो निर्णय का आधार है, है ना, तो उस पे जो चीजें दिखती हैं तो वो कई बार मतलब आ, संस्कार जिसे कह रहे हैं वो कई बार दिखते हैं और कई बार मतलब नहीं दिखते।
जी। जी। जी।
बट संस्कारों के साथ जो कुछ दिख रहा है ना उसमें कई बार बड़ी पीड़ा होती है, है ना, कि मतलब मुझे पता है कि थोड़ा सा अंदाजा पहले से ही रहता है कि काफी समय से उन चीजों के पीछे लगे हैं लेकिन वो ठीक नहीं हो रहे हैं, और बार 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 वो चीजें जो है वो पीछे से आ रहे हैं, उसी से मेरा आगे का भाव और सारी चीजें गड़बड़ हो रहा है।
हम्म,
तो मेरा प्रश्न ये है कि क्या संस्कारों के कुछ मतलब क्लासिफिकेशन भी कर रखे हैं और उनसे निपटने के लिए कुछ टिप्स भी हैं, या सिर्फ उनको मतलब बस देखते रहें और संबंध व्यवस्था सहअस्तित्व के बारे में सोच के उसको ठीक करते रहें? मेरा प्रश्न स्पष्ट हुआ या मैं फिर से कोशिश करूँ?
जी जी भैया, हो गया, हो।
जी।
जी। तो देखिए, ये तो ठीक बात आपने कही कि जब हम देखने जाते हैं कि संस्कारों को, कई बार हम देख पाते हैं, कई बार नहीं भी देख पाते हैं, है ना। लेकिन देखना तो है ही, अदरवाइज तो उससे मुक्ति मिलना तो मुश्किल काम है। तो इस प्रोसेस से अच्छी बात हो रही है कि हम देख पा रहे हैं कि जो भी अब निर्णय हो रहा है वो मेरी मान्यता संस्कार के कारण हो रहा है, है ना। अब क्वेश्चन ये है कि अब ये छुटकारा कैसे मिलेगा इससे, है ना। ये जो बार बार इसको देखते हैं पीड़ा होती है, इससे कैसे छुटकारा मिलेगा। तो उसके लिए ही भैया हम लोग ये बात कर रहे थे कि जब हम उसको देख रहे हैं, है ना, और हमको पीड़ा हो रही है, तो जनरली क्या होता है, हम उसमें बहुत सारी चीज़ें जोड़ने लगते हैं। इफ बट हु, कौन है, कैसे शुरू हुआ था, कौन इसका कारण है, ये सब स्टार्ट कर देते हैं। तो फिर वो चीज़ें और उलझने लगती हैं, वो संस्कार फिर और डिस्टर्ब होने लगता है। तो पहले से डिस्टर्ब्ड संस्कार है और डिस्टर्ब होने लगता है, तो रिएक्शन और बढ़ता है। फिर फिर ऐसा लगता है कि बंदी कर दो, देखना ज़्यादा अच्छा है। तो उसका जो रास्ता है वो हम लोग यहाँ पर ये डिस्कस कर रहे हैं कि जब हमको क्लियर हो गया कि संस्कार के कारण मेरे में बना हुआ है जो भी पीड़ा, तो एक तो मैं अपने से पूछ लूँ सहज स्वीकार है कि नहीं, उसी समय कंटिन्यूटी चाहता हूँ कि नहीं चाहता हूँ। अगर इतना भी हम उस समय पूछ रहे होंगे देखते हुए, तो इसकी इंटेंसिटी लूज होती है थोड़ी सी।
इसके साथ अब मैं ये ध्यान दूं कि जैसे एग्जाम्पल के लिए ना, जैसे किसी मनुष्य का, किसी व्यक्ति का के साथ कुछ ध्यान आ जाता है मान लीजिए, और मैं बार बार पीड़ित होने लगता हूँ, तो अब मैं इस बात पर ध्यान दूं कि इस व्यक्ति के बारे में जब मैं सोच रहा हूँ तो सहअस्तित्व, व्यवस्था और संबंध, संबंध के अर्थ में सोचूंगा या विरोध के अर्थ में सोचूंगा, किस अर्थ में निर्णय लेना इस व्यक्ति के लिए ठीक है। तो अगर व्यवस्था संबंध के अर्थ में देखेंगे तो जब भी मैं उस व्यक्ति के लिए ध्यान जा रहा है किसी संस्कार के कारण, तो विश्वास के भाव से अब मैं शुरू करूं इसके बारे में देखना, या अविश्वास के भाव से शुरू करूंगा, स्नेह के भाव से अब इसके बारे में विचार करते हैं या द्वेष के भाव में विचार करेंगे। ये जब पूछेंगे तो हमको आंसर मिलने लगेगा कि विश्वास के भाव से हमको देखना है ना, स्नेह के भाव से देखना है। विश्वास के भाव से जब उसी बात को देखेंगे आप, तो आपको दिखेगा कि चाहना के रूप में वो भी ठीक है, चाहना के रूप में तो मैं भी ठीक हूँ, है ना। संस्कार के कारण उसमें भी स्लिप हुआ है, संस्कारों के कारण तो मेरे में भी स्लिप होता है, इस कॉम्बिनेशन में कुछ बन गया है मेरे में। लेकिन जब विश्वास के भाव से शुरू करेंगे, सम्मान के भाव से शुरू करेंगे, तो हम ये देख पाएंगे कि उसकी चाहना ठीक है, ना, क्षमता उसमें भी है देखने की, लेकिन ध्यान ना जाने के कारण बहुत सारी चीज़ें स्लिप होती रही हैं। तो जब आप विश्वास के भाव से शुरू करेंगे, स्नेह के भाव से शुरू करेंगे, तो ये जो संस्कार बार बार रिएक्शन में आ रहा था, ये उतना रिएक्शन में नहीं आएगा, बल्कि ये लूज पड़ेगा धीरे धीरे। फिर हमारा ध्यान जाएगा विश्वास का भाव इस पल इंश्योर हो जाए, इसके लिए किस चीज़ पर ध्यान देना जरूरी है, किस वास्तविकता पर मैं ध्यान दूं। तो हमारा ध्यान जाएगा कि अगर हमको विश्वास का भाव इस बनाए रखना है तो उस व्यक्ति का जो चाहना है उस पर ध्यान देना पड़ेगा। जैसे ही आप चाहना के रूप में, चाहना में ध्यान देंगे, आपको दिखेगा चाहना के रूप में तो वो भी ठीक है, चाहना के रूप में तो मैं भी ठीक हूँ, है ना। फिर लौट के जब आप देखेंगे अब मैं परेशान क्यों हो रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहना को नहीं, उसके करने को या पुरानी घटना में जो उसने किया है उसको ध्यान देने लगता हूँ। तो जैसे ही उसको ध्यान देने लगता हूँ और चाहना पर विश्वास करते हुए ध्यान दूंगा, तो फिर मैं देख पाऊंगा अब क्या प्रोग्राम बन सकता है। अगर चाहना पे ध्यान नहीं दूंगा, यानी कि भाव से नहीं उस चीज को देखूंगा मैं, तो वो संस्कार और रिएक्टिव होता जाएगा। तो कहाँ से शुरू करना है ये एक बार तय हो जाए कि विश्वास से शुरू करना है, सम्मान से शुरू करना है, स्नेह से शुरू करना है। अब मैं अपने से पूछूंगा इस क्षण विश्वास का भाव इंश्योर हो जाए, किस वास्तविकता पे मैं ध्यान दूं। इस क्षण मेरे में सम्मान का भाव इंश्योर हो जाए, किस वास्तविकता पे ध्यान दूं। तो अब आपका ध्यान वास्तविकता पे शिफ्ट होने लगेगा, और जैसे जैसे आपका ध्यान वास्तविकता पे शिफ्ट होगा, आप उस पर ध्यान देंगे। ये जो संस्कार है, एक तो ये रिएक्शन भी नहीं आएगा और वो धीरे धीरे इवेल्युएट भी होगा, उसकी इंटेंसिटी कम होगी।
ऐसा मुझे लगता है भैया, बताइए आप।
नहीं ठीक ठीक है भैया आपने ठीक ठीक ध्यान दिलाया। अच्छा आ, अब एक और प्रश्न इसी के साथ बन रहा है कि जो संबंध है उसमें तो ये ठीक है ये जो नाइन वैल्यूज हैं है ना विश्वास प्रेम और ये।
जी। जी।
अब जो व्यवस्था और सहअस्तित्व है है ना उसके साथ भी कुछ ऐसा जुड़ा हुआ है क्या?
जी।
मतलब जैसे संबंध हम देख रहे हैं तो उसमें मूल्य देखेंगे है ना वैल्यू देख लेंगे विश्वास है प्रेम है इसमें। अब व्यवस्था के अर्थ में क्या देखना होगा? अस्तित्व में व्यवस्था जो है वही है यार कुछ और।
वही तो व्यवस्था में जब देखने जाएँगे तो जैसे आप एक पेड़ को देखेंगे, है ना, पेड़ देखेंगे छोटी छोटी क्रियाओं से मिलकर बना हुआ है,
हम्म,
है ना। तो जैसे कि आप पेड़ में फल को देखेंगे, पत्ती को देखेंगे, उसके सेल को देखेंगे, एक एक सेल से मिलकर एक पत्ती बनी हुई है। तो जो सेल है वो व्यवस्था में है कि अव्यवस्था में है?
व्यवस्था।
व्यवस्था में है, और केवल व्यवस्था में नहीं है, वो पत्ती की व्यवस्था में भागीदारी कर रहा है, इसीलिए पत्ती पत्ती जैसी बनी हुई है।
हम्म।
उस पत्ती को देखेंगे तो व्यवस्था में है कि अव्यवस्था में है?
नहीं ठीक है अब मुझे कनेक्ट हो गया। ठीक ठीक।
जी जी। तो देखिए शुरू कहाँ से करते हैं, इंपॉर्टेंट बात ये है। अगर हम व्यवस्था और व्यवस्था में भागीदारी शुरू करेंगे तो पूरी प्रकृति में आपको व्यवस्थित ही दिखेगी।
जी।
अगर आप इंडिविजुअली चीज़ों को देखेंगे तो बहुत सारे प्रश्न क्रिएट हो जाएँगे फिर।
हम्म, हाँ तो वो कनेक्ट नहीं होगा वो होलिस्टिक उसमें ही कनेक्ट होता है सारा।
जी
हम्म, जी ठीक है भैया thank you thank you so much.
बिल्कुल बिल्कुल। जी। अब जब मैं Interaction करूंगा इन इकाइयों के साथ, है ना, प्रकृति में, तो अब मैं जब इंटरेक्शन करूंगा तो मैं ये देखूंगा कि एक पेड़ को अगर मैं देख रहा हूँ तो एक एक सेल भागीदारी कर रहा है, वो पेड़ भागीदारी कर रहा है। अब मेरा इस पेड़ के साथ क्या भागीदारी होगी? तो नेचुरल इंस्पिरेशन आएगा, चलो भाई इसमें पानी डाल दें, खाद डाल दें, प्रोटेक्ट करने के लिए जो कर सकते हैं कर ही दें, है ना, इससे जो आ रहा है सदुपयोग करें, इसके ग्रोथ के लिए कुछ करें।
जी।
अब ये नेचुरल आने लगेगा क्योंकि मैं भागीदारी के अर्थ में उसको देख रहा हूँ, तो फिर वो व्यवस्था वाला दिखने लगेगा आपको।
ठीक है भैया ये बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक वो था बस कनेक्ट नहीं हो रहा था आपने ध्यान दिला दिया मिस हो गया था।
जी जी।
ठीक है भैया थैंक यू सो मच.
ठीक है भैया, ओके भैया, ओके। जी दीदी।
अ, भैया एक मैं अ, मेरे दो अ, तथ्य है। एक मेरा प्रश्न है और दूसरा मेरी एक छोटी सी घटना की शेयरिंग है जो मेरे साथ हुई थी। सबसे पहले मैं प्रश्न पूछ लेना चाहती हूँ। तो भैया प्रश्न ये है कि अ, इस पूरे अ, जो मैंने अभी एक्सरसाइज वन पढ़ी है उसमें मैंने ये कंक्लूड किया है कि अ, जैसा सबसे स्टार्टिंग में स्टेप वन में है कि जो भी विचार आ रहे हैं जा रहे हैं उनको देखे बिना उनमें इन्वॉल्व हुए। तो मुझे ऐसा समझ में आया है कि जब मैं उन विचारों में इन्वॉल्व हो जाती हूँ तो अ, मतलब उससे मतलब उससे मुझे अ, फीलिंग आने लगती है या बहुत उस उन उन विचारों से खुश होने लगती हूँ या उन विचारों से दुखी होने लगती हूँ, तो उसी के बाद जो है वो चीजें गड़ गड़बड़ाने लगती हैं, गड़बड़ी शुरू हो जाती है। जैसे मैं उसमें इन्वॉल्व हो गई, फिर अगर उसमें कोई कोई अ, कुछ सपोज मैं किसी से बात कर रही हूँ, अब बात करते करते मुझे अच्छा लगने लगा, अब मैं चाहूँगी कि वो ना जाए, अब वो वहाँ से उठ के जाता है तो फिर मुझे बुरा लगता है। तो मैंने इस तरह से ये मान लिया है कि अगर मैं उनमें, उन विचारों में या उन घटनाओं में इन्वॉल्व होती हूँ तो उनका मूल्यांकन मैं ठीक-ठीक नहीं कर पाती हूँ और वो चीज अ, फिर मेरे हाथ से निकल जाती है। तो मैं फिर उसमें इन्वॉल्व होने से बचती हूँ, घटना हो बट मैं उसमें इतना इन्वॉल्व ना हूँ, जिससे कि मैं चीजों को देख सकूँ, उनका ठीक-ठीक मूल्यांकन कर सकूँ और उसके अकॉर्डिंग अपना जो आगे का कार्यक्रम है वो बना सकूँ, बैलेंस रह सकूँ स्वयं में, हार्मोनी में रह सकूँ। लेकिन भैया इसमें मुझे एक चीज ये थोड़ा सा जो लग रहा है कि कहीं वो मिस ना हो जाए कि पहली चीज तो ये है कि जो मान्यता वाले पार्ट तक, जो मेरी मान्यता है वहां तक मैं पहुंच ही ना पाऊँ, क्योंकि अगर मेरा भाव बिगड़ेगा ही नहीं या उस तरह से प्रॉब्लम होगी ही नहीं तो फिर मैं मान्यता तक पहुंच कैसे पाऊंगी। तो ये जो मेरा ये डर है ये क्या सही है या फिर ऐसा ही निराधार है, ये मैं पूछना चाह रही थी। ये मेरा पहला प्रश्न था। जी भैया।
जी। काफ़ी अच्छा ऑब्जर्वेशन रखा आपने, और ये बात को मैं बार बार ध्यान दिलाने की कोशिश भी कर रहा था कि जब सही भी कुछ हो रहा है तो भी हम अपने से पूछें कि ये इसका आधार क्या है निर्णय का, है ना।
जी।
तो अभी मेरी कोई मान्यता के आधार पर कुछ चल रहा है और बाहर वाला जो व्यक्ति है वो भी उसी मान्यता के साथ में ही है,
हम्म।
तो हम उसमें इन्वॉल्व होने लगते हैं। हमको लगता है कि कंफर्टेबल तो फील कर ही रहे हैं। फिर अपने से प्रश्न ही नहीं पूछते हैं कि ये जो अब मेरे में बना हुआ है क्या इसकी निरंतरता हो सकती है, क्या ये संबंध व्यवस्था और अस्तित्व के आधार पर है।
हम्म। जी। बिल्कुल। हम्म।
तो हम उसी में ही उतना इन्वॉल्व हो जाते हैं, है ना। जब वो व्यक्ति चला जाता है फिर हमको ध्यान आता है कुछ। तो ये बात तो ठीक ही है कि ये जो हम लोग बात कर रहे हैं कि ये तो हमको हर पल पूछना है, अच्छा लग रहा है तो भी, अन्यथा चल रहा है तो भी, कि क्या ये इससे मेरे सुख की निरंतरता हो सकती है, है ना। तो अगर ये तय करेंगे तो हम जब किसी से बात भी कर रहे हैं या बाहर कुछ ऐसा हो भी रहा है जो मेरी किसी मान्यताओं के अनुकूल है, तो हम ये देख पाएंगे इसमें कितना इन्वॉल्व होने की आवश्यकता है, क्योंकि इससे निरंतरता तो हो नहीं सकती है।
जी। हम्म।
तो हम लोग तय कर पाएंगे इसमें कितना इन्वॉल्व होने की जरूरत है। तो उससे जो एसेंस लेना है बात से, वो एसेंस लेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। नहीं तो क्या है कि हम उसी बात से चिपक जाते हैं फिर।
है ना, फिर उसी व्यक्ति को बार बार फोन मिलाने लगते हैं।
हम्म।
फिर ऐसे ही व्यक्ति हमारे आसपास हो जाए उसकी आशा करने लगते हैं। तो देखिए होता क्या है, जब हम ये सब कर रहे होते हैं ना, तो हमारी जो मान्यता है कि अनुकूल लोग मिले, वो और स्ट्रांग होने लगती है,
हम्म हम्म।
है ना। और फिर उससे बहुत सारी आशाएँ बन जाती हैं, ये व्यक्ति देखो ऐसा कर रहा था, नेक्स्ट व्यक्ति तो इतना भी नहीं कर रहा है,
सही बात है।
है ना। वो व्यक्ति देखो कितनी देर देर तक बात करता है, तुम हो जो कोई बोलते ही नहीं हो।
<laughs>
अब ये सब झंझट शुरू हो जाते हैं।
बिल्कुल।
इसीलिए वो हर पल हर क्षण अपने से पूछना है कि कंफर्टेबल भी हूँ तो ये निर्णय का आधार क्या है, मान्यता है या सहअस्तित्व व्यवस्था संबंध है। जी दीदी बताइए।
जी हाँ भैया, मैं कनेक्ट कर पाई। अ, मतलब जिस समय उम, मुझे कंफर्टेबल या डिस्कम्फर्टेबल जो भी लग रहा है, मैं ये पूछूँ कि ये जो हो रहा है ये अ, इसका आधार क्या है? सहज स्वीकृति है, व्यवस्था है, या फिर ये कोई मान्यता है? मैं समझ गई, इसी लेवल पे मुझे पकड़ना है साथ के साथ ही। ठीक है, ये मेरी समझ में आ गई चीज। मैं अब इसे प्रयास करूँगी।
जी दीदी।
और भैया जो मैं घटना शेयर करने की बात कर रही थी वो ये थी कि अ, मैं जो कर पाई, अभी करीब वन वीक पहले की बात है, मैं इसी तरह से बैठ के एक अ, छोटा से दो तीन लोगों का गैदरिंग था, मैं उसमें बात कर रही थी। तो उसमें फिर किसी ने मुझसे बोला कि अ, आप थोड़ा सा चले जाएँ, मुझे इनसे कुछ अलग से बात करनी है। जब ऐ, ऐसा इंसिडेंट मेरे साथ पहले भी हुआ है कई बार, फ्रिक्वेंटली, कि लोग ऐसे बोलते हैं, लेकिन उस समय मुझे इतनी तेज इंसल्ट फील होती है कि मेरी बिल्कुल सोचने समझने की पावर खत्म हो जाती है और या तो मैं कुछ बहुत बुरा रिएक्ट करने लगती हूँ या बिल्कुल एकदम से I was about about to cry past में ऐसा होता था। बट इस बार क्या हुआ कि जैसे ही अ, उन्होंने मुझे बोला कि आप प्लीज चले जाएँ, मुझे इनसे कुछ बात करनी है, और वो मेरे घर के ही थे, तो मुझे थोड़ा सा इंसल्ट फील हुआ। बट जैसे ही मुझे अ, चीजें बिगड़ने स्टार्ट हुई, मैंने खुद से ये प्रश्न किया कि मुझे बुरा क्यों लग रहा है, मैं इतना डिस्कम्फर्ट में क्यों आ रही हूँ। फिर जब मैंने क्वेश्चन किया, हालाँकि अंदर बिगड़ना स्टार्ट हो चुका था, बट जैसे जैसे मैं इस पे इस बात पे ध्यान देती गई कि बाहर से तो इस तरह की घटनाएँ हो ही सकती हैं, मुझे मतलब मेरा क्या कार्यक्रम है उन घटनाओं से निपटने का। फिर ऐसा सोचते सोचते मेरे साथ ऐसा हुआ कि मैं फिर धीरे धीरे उस परिस्थिति से बाहर आ गई, और वो जो चीज मुझे बहुत देर तक डिस्टर्ब करती थी, जिसमें मैं बिल्कुल जो मैं हूँ वो ना रह के कोई और बन जाती थी, वो वाली चीज मतलब हुई ही नहीं। और मुझे ये लगा कि बाहर से तो इस तरह की चीजें आएंगी ही, मेरी क्या तैयारी है। तो मैंने उसी समय एक चीज देखी कि पास्ट में भी इस तरह की घटनाएं होती रही हैं, इसका मतलब इसमें जरूर मेरी ऐसी कोई मान्यता, ऐसी कोई फांस लगी हुई है। जब मुझे कोई कहता है कि आप यहाँ से चले जाओ तो मुझे इतना ज्यादा बुरा लगता है, इतना रिएक्ट क्यों करती हूँ मैं। तो मुझे इंसल्ट फील होता है, मुझे लगता है मुझे इम्पोर्टेंट नहीं समझा जा रहा है, या इस तरह से तीन चार चीजें जो होती होंगी, मैंने ऐसा अंदाजा लगाया। लेकिन मुझे ये समझ में आ गया कि ये जो भी घटना मेरे साथ होती थी इस तरह की पास्ट में या अभी हो रही है, वो उसको अर्थ मैं ही दे रही हूँ। फिर मैंने इस तरह से भी सोचा, जैसा कि इसमें स्लाइड्स में मैंने देखा था कि ये जो इंसान जो मुझसे बोल रहा है, अगर ये कोई बच्चा होता या फिर कोई बीमार होता मानसिक रूप से, तब तो मेरा ऐसा रिएक्शन नहीं होता। तो इसका मतलब है कि इसको अर्थ जो है वो मैं ही दे रही हूँ, इस पूरी घटना को मैं कंट्रोल कर रही हूँ, और मैं चाहूँ तो मेरा भाव बिगड़ेगा, नहीं चाहूँ तो नहीं बिगड़ेगा। तो पहली बार ऐसा हुआ भैया कि इतनी तीव्र इंटेंसिटी में मैं चीजों को कंट्रोल कर पाई। बाहर कई बार ये क्या घट दुर्घटना नहीं होती तो नहीं पता चलता है, लेकिन अंदर पूरा बिल्कुल बवंडर मच के तूफान आ जाता है और वो हमें ही पता चलता है कि क्या हुआ। तो मैं इस बार ये कह सकती हूँ कि ना बाहर कोई प्रतिक्रिया हुई और ना अंदर मेरा भाव बिगड़ा। तो ये मेरे लिए एक बहुत ही आश्चर्यजनक सफलता है और सुखद सफलता रही उस घटना के ऊपर, क्योंकि उस घ-, इस तरह के तीव्र आवेश पर मैं बिल्कुल नहीं सोच विचार पाती कि क्या हो रहा है। ये भैया मतलब इस कंटेंट का मेरे ऊपर बहुत बड़ा उपकार रहा। बस भैया इतनी सी मेरी शेयरिंग थी, मुझे लगा मुझे शेयर करना चाहिए ये घटना, इसलिए मैंने शेयर की। थैंक यू भैया सुनने के लिए।
जी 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 जी। देखिए, हम लोग जो बात कर रहे थे ना कि हमको क्या करना है, सिर्फ ध्यान देना है प्रोसेस पर, बाकी चीज़ें होने लगेंगी, है ना। उसमें से एक कुछ आपके साथ हो गया है, अंदर कुछ प्रोसेस में आप ध्यान देते रहे हैं तो कुछ तो मान्यता है जो लूज हुई है, लूज हुई है इसीलिए परिस्थिति वही है, लेकिन आप इतना परेशान नहीं हुए जितना पहले हो जाते थे। अगर हम प्रोसेस पे ना ध्यान दें, सिर्फ इस बात पे ध्यान दें कि मैं केवल क्यों गुस्सा हो जाता हूँ, फिर परेशानी होने लगती है। इसीलिए हम लोग इस बात पर बार बार ध्यान दिला रहे थे कि करना क्या है, सिर्फ ध्यान देना है, ऑब्जर्व करना है बिना रिएक्शन दिए। एक बार ये ठीक से होने लगेगा, है ना, जैसे जैसे हमारी फ्रिक्वेंसी अपने को देखने की बढ़ने लगेगी, स्टेप वन से सेवन तक हम जाने लगेंगे, तो अभी देखेंगे बहुत सारी चीज़ें होने लगेंगी, वो बैकग्राउंड में वो सब चल रहा होगा, क्योंकि हम लोग ध्यान देने का अभ्यास ही कर रहे हैं पूरा। तो जब अपने आप हो रहा है चीज़ें, उस परिणाम के तहत हमारा ध्यान देने का जो परिणाम है वो यही निकल के आएगा कि बहुत सारी चीज़ें जो अंदर जमी हुई थी वो धीरे धीरे रिजॉल्व होने लगेंगी। तो उसमें से एक आपने शेयर किया, ये तो बहुत अच्छी बात है, है ना? बढ़िया है दीदी।
जी भैया धन्यवाद।
आपसे थोड़ा विस्तार में समझना था कि जो हमारा संबंध, व्यवस्था और सहअस्तित्व, ये तीनों को, ये तीनों का परिपूर्णता हम हम हमें चाहिए, इसको फील करना चाहिए। तो इसका मतलब क्या होता है, तो थोड़ा विस्तार में बताएँगे।
तो ये बात तो ठीक कह रहे हैं आप कि हम लोग इस बात को ध्यान दिला रहे हैं कि अब हमको संबंध, संबंध में भागीदारी के साथ व्यवस्था और सहअस्तित्व, इस पर ध्यान देना है। इसके साथ ही है ना हम संपूर्णता में चीज़ों को देख पाएँगे और इसके साथ ही हमारे में जो अन्यथा संस्कार है वो इवेल्युएट हो पाएँगे।
जी।
तो अगर ध्यान इस पर देंगे तो इवोल्यूशन स्टार्ट होने लगेगा <clears throat> थोड़े से ही एफर्ट के साथ। इसलिए हमारी आवश्यकता तो ये बन गया है ध्यान देना। अब ये है कि जब ध्यान देने जाएँगे है ना, तो कैसे शुरू करेंगे, है ना, यही आप पूछना चाह रहे हैं या कुछ और पूछना चाह रहे हैं?
हाँ जी। हाँ हाँ, ये वही वही वही।
जी, तो कैसे शुरू करेंगे? तो देखिए, दो तरीके हो सकते हैं। एक तो जब हम किसी के साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं वहाँ से भी हम देख सकते हैं, या मैं अपने ऊपर ध्यान दे रहा हूँ वहाँ से भी देख सकता हूँ। तो पहले मैं पहले वाला एक्सप्लेन कर देता हूँ क्योंकि वो जल्दी क्लियर हो जाता है। तो जैसे जब मैं किसी से इंटरेक्शन कर रहा हूँ, है ना, घर में, ऑफिस में, कहीं भी कुछ इंटरेक्शन होता है।
जी। हम्म।
जब इंटरेक्शन होता है तो इंटरेक्शन करते समय मैं ये ध्यान दे रहा हूँ कि जब मैं मनुष्य के साथ इंटरेक्शन करूँगा तो वो कौन से भाव पर मैं ध्यान दूँ जिससे मैं व्यवस्था में रहूँ और व्यवस्था में भागीदारी बनी रहे। तो मनुष्य के साथ इंटरेक्शन जाऊँगा, करने जाऊँगा तो मैं अपने से पूछूँगा क्या मुझे सहज स्वीकार है, कौन सा भाव मुझे सहज स्वीकार है जिससे मेरे में भी कंफर्टेबिलिटी बनी रहे और उसके साथ भी इंटरेक्शन में भागीदारी हो। तो जब मैं ये पूछूँगा तो अपने से निकल के आएगा कि संबंध का भाव सहज स्वीकार है। फिर मैं अपने से पूछूँगा संबंध में भी कौन सा भाव सहज स्वीकार है। हम विश्वास के भाव से शुरू करेंगे, सम्मान से शुरू करेंगे या अविश्वास या अपमान से शुरू करेंगे। तो आंसर निकल के आएगा है ना कि हमको विश्वास के भाव से सहज स्वीकार है। विश्वास के भाव से शुरू करते हैं, सम्मान के भाव से शुरू करते हैं, स्नेह के भाव से शुरू करते हैं, तो हम भागीदारी भी कर पाएँगे और अपने में भी कंफर्टेबल हो पाएँगे।
तो फिर मेरे में आएगा कि विश्वास का भाव कैसे इंश्योर होगा हमारे और इनके बीच में, सम्मान का भाव कैसे इंश्योर होगा। तो धीरे धीरे अगर आप देखेंगे ना, जब हम ये प्रश्न अपने से पूछ रहे हैं कि अब ये विश्वास का भाव कैसे इंश्योर होगा, सम्मान का भाव कैसे इंश्योर होगा, तब हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं, है ना। तो एक तो हम अपने चित्रण में इस बात को रख रहे हैं कि अब हमको तो विश्वास के भाव से स्टार्ट करना है, सम्मान के भाव से स्टार्ट करना है। तो जब हम ये कर रहे हैं तो भागीदारी के अर्थ में ही भाव को लाए हम। अब जब पूछ रहे हैं अपने से विश्वास का भाव क्या है, सम्मान का भाव क्या है, स्नेह का भाव क्या है, किस चीज़ पर हम ध्यान दें कि मेरे में यह भाव बना रहे निरंतरता में, तो फिर हमको इस वास्तविकता को देखना पड़ेगा कि मनुष्य जो है जड़ और चैतन्य इकाई का अस्तित्व है, उसमें वो भी चैतन्य इकाई है, मैं भी चैतन्य इकाई हूँ, ये एक वास्तविकता है। उस चैतन्य इकाई में देखेंगे तो उसमें भी देखने की क्षमता है, चाहना के रूप में वो भी निरंतर सुखपूर्वक जीना चाहता है और वो अभी अपने संस्कारों के साथ ही है। ये मेरे साथ ही हो रहा है, ये भी एक वास्तविकता है। अब मैं भाव से स्टार्ट कर रहा हूँ तो उसमें जो चाहना बनी हुई है मैं उसको फोकस में रख के स्टार्ट कर रहा हूँ। अब जब मैं इस पर ध्यान दे रहा हूँ, इसके साथ मैं उसको अपने जैसा देख पा रहा हूँ कि चाहना के रूप में, पोटेंशियल के रूप में, और सुखी होना चाहता है उसके जो प्रोग्राम के रूप में, वो हम दोनों एक ही जैसे हैं, संस्कारों में अंतर है बस। इतने के साथ मैं देखूंगा तो मैं फिर से व्यवस्था पर ही ध्यान दे रहा हूँ। तो यहाँ पर देखेंगे तो चैतन्य इकाई पर ध्यान दे रहा हूँ, है ना। तो चैतन्य इकाई पर जब ध्यान दे रहा हूँ और भाव पर ध्यान दे रहा हूँ तो फिर से मेरा ध्यान व्यवस्था पर जा रहा है। अब उसके साथ मैं क्या पूरक होऊंगा, ये व्यवस्था में भागीदारी पर ध्यान जा रहा है चैतन्य इकाई के साथ। तो जब मैं इतना कर रहा हूँ तो फिर मैं ऊपर की तरफ गति कर रहा हूँ। ऊपर मतलब कल्पनाशीलता से जो और क्रियाएं चल रही हैं जिनसे कल्पनाशीलता गवर्न हो सकती है, उन क्रियाओं पर मैं ध्यान दे रहा हूँ अब मैं। इसी तरह जब मैं जड़ इकाई के साथ, मटेरियल के साथ इंटरेक्शन करने जाऊंगा तो फिर मैं यहाँ से शुरू करूंगा कि इसके साथ मैं क्या इंटरेक्शन करूंगा जिससे व्यवस्था में भागीदारी हो जाए। तो मेरा ध्यान जाएगा इनमें पहले से ही व्यवस्था है, ये व्यवस्था में भागीदारी कर रहे हैं। तो जैसे पेड़ को लेंगे तो उसमें ग्रोथ है, इन्नेट है, इसकी ग्रोथ में मैं हेल्पफुल हो जाऊं, ये मेरी भागीदारी है। इसके साथ जब मैं कर रहा हूँ तो फिर मैं भागीदारी पर ध्यान दे रहा हूँ, फिर मैं व्यवस्था पर ध्यान दे रहा हूँ। इस तरह से एक एक इकाई के साथ एक एक चीज पर मैं व्यवस्था के अर्थ में ध्यान देना शुरू कर रहा हूँ। तो मेरा गति अब ऊपर की तरफ जा रही है।
है ना। तो जैसे मैं भोजन कर रहा हूँ तो मैं ये अवेयरनेस के साथ देख पा रहा हूँ कि ये भोजन जो है वो शरीर में भागीदारी कर रहा है। मैं पानी पी रहा हूँ, मेरा इस बात पे ध्यान जा रहा है कि ये पानी जो है मेरे शरीर की व्यवस्था में भागीदारी कर रहा है। अब मैं इस सब चीज़ों को भागीदारी के अर्थ में देखना शुरू करूंगा और वो व्यवस्था है इसलिए व्यवस्था में भागीदारी कर रही है, मेरा शरीर भी एक व्यवस्था है, इस अर्थ में मैं देखना चालू करूंगा। तो धीरे धीरे मेरा ध्यान चैतन्य इकाई के साथ जब इंटरेक्शन करूंगा तो भी व्यवस्था व्यवस्था में भागीदारी में जाएगा, और जड़ इकाई के साथ शुरू करूंगा तो भी व्यवस्था व्यवस्था में भागीदारी पर ध्यान जाएगा। तो एक ये भी हो सकता है इंटरेक्शन करते समय इतनी बात का ध्यान रखना। तो धीरे धीरे हमारा ध्यान व्यवस्था पे जाने लगेगा कि भाई चारों तरफ ही व्यवस्था ही है फिर तो। ये एक वे है भैया, है ना। तो अभी समय हो गया है, तो कल हम लोग इस दूसरे वे पे बात करते हैं कि व्यवस्था को समझते हुए अब मैं जब इंटरेक्शन कर रहा हूँ तो हम कैसे ध्यान दे रहे हैं। तो अभी ये पहली वाली बात मैंने बोली, इतनी ठीक है आपके लिए?
लेकिन मेरा सवाल है, अभ्यास के दौरान इतना सब देखने का अवसर तो मिलता नहीं है।
ठीक है।
ये सब पौधे के देखेंगे, रिलेशंस को भी देखेंगे और सब कुछ कंप्लीटनेस में इसको देखेंगे, ये संभव तो नहीं लगता है मुझे, इसलिए प्रश्न किया था।
हाँ, तो ये जो मैंने बताया है ये इंटरेक्शन करते समय जब ध्यान कैसे जाएगा इसको बताया है। जब चैतन्य इकाई पे ध्यान देंगे उसको देखते हुए पूरी व्यवस्था पे कैसे ध्यान जाएगा, इसको फिर हम लोग कल ले सकते हैं क्योंकि समय अभी हो रहा है, है ना।
जी जी। जी जी जी। ठीक है, ठीक है।
तो कल हम लोग इस वाले रूट को लेंगे कि अब चैतन्य इकाई को देखते हुए पूरे संपूर्ण अस्तित्व तक ध्यान कैसे जाएगा, इसको हम लोग कर ले सकते हैं फिर।
हाँ, ये मुझे बहुत ये गुरुत्वपूर्ण लगता है।
जी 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 जी।
जी जी, धन्यवाद।
ठीक है भैया, अभी तो हम लोग रख लेते हैं, कल इसको कंटिन्यू करेंगे।
जी जी।
नमस्ते सभी को।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद भैया। अम, आपने बार बार प्रोसेस पर भी ध्यान दिलाया है और अभी जो दूसरा वे आप कह रहे थे उसके लिए भी अ, हम रेडी हो रहे हैं सुनने के लिए। तो अ, सभी पार्टिसिपेंट्स का भी इस पूरी चर्चा में अ, शामिल होने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।